नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे धूम्रपान या फिर मद्यपान या फिर किसी भी प्रकार की लत लगना जिसे हम कहते हैं, Addiction जिसे कहा जाता है, वो कुंडली से किस तरह से जाना जाए, उसके बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। नॉर्मली आजकल के ज़माने में लत लगना या फिर मद्यपान, धूम्रपान, इस प्रकार की जो एडिक्शंस है वो होती ही है। नॉर्मली बड़े तौर पर देखा जाए तो होती है, लेकिन इसके होने से बड़ी तो प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन अगर इसकी जो मात्रा है वो अगर बढ़ जाए तो फिर पूरे संसार में इसकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस होती हैं। तो ये भी जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो कुंडली के आधार पर आप किस प्रकार से जान सकते हो कि ये जो एडिक्शंस है वो एडिक्शंस कितने ज़्यादा है या फिर इसका जो स्तर है वो कितना ज़्यादा हो सकता है। जैसे कि इसके लिए जो द्वितीय भाव है, कुंडली का जो द्वितीय भाव है जिसे धन भाव भी कहा जाता है, वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो यदि आपके धन भाव में, मतलब द्वितीय भाव, जैसे कि लगन भाव, लगन भाव के जो आगे का जो भाव है एंटी क्लॉकवाइज, जिसे धन भाव कहा जाता है, इस धन भाव में यदि मंगल है तो लत लगने की या फिर एडिक्ट होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बनती है। द्वितीय भाव में मंगल होगा तो उसके और भी जो योग है या फिर और भी जो बातें हैं वो हो सकते हैं। जैसे कि वे जो लोग होते हैं उसकी जो वाणी होती है वो काफ़ी तीखी होती है, सीधे सीधे बोलने वाले होते हैं, बहुत ज़्यादा ट्रांसफर से दिखाते हैं और इनमें स्पेंडिंग खर्चे इनके हाथ से बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ये ये इसके जो परिणाम है वो थोड़ा अलग से है। लेकिन जैसे कि Addiction के बारे में हम बातचीत करें तो यदि द्वितीय भाव में मंगल है, मंगल नेपच्यून है, मंगल शनि है, तो Addiction होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं उनको तीखा खाना भी या फिर नॉन वेज फूड भी ज़्यादा पसंद आता है। तो यदि द्वितीय भाव में मंगल है तो इस प्रकार के जो एडिक्शंस है वो होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार यदि आपके कुंडली में शुक्र यदि वक्री है, मंगल यदि वक्री है, बुध यदि वक्री है, तो भी Addiction या फिर लत लगने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। उसी प्रकार यदि चंद्रमा राहु या फिर केतु की युति में है, चंद्रमा यदि मंगल के युति में है, तो भी Addiction होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। उसी प्रकार रवि और मंगल का प्रतियोग है, रवि और रवि और नेपच्यून का युति योग है, रवि और नेपच्यून का प्रतियोग है, तो भी एडिक्ट होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। इसी वजह से बहुत सारे योग है, लेकिन इस योग में से यदि एक भी योग में यदि वो कुंडली होगी तो भी आपकी कुंडली में Addiction होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। और दूसरी ज़्यादा महत्व महत्वपूर्ण बात, इनके लिए एक बात काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यदि किसी भी प्रकार के Addiction से अगर इनको बचना है तो फिर थोड़ा सा ध्यान या फिर मेडिटेशन करना थोड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि जो वीक माइंडेड होते हैं, जिनका जिनकी जो मनस्थिति है थोड़ी वीक होती है, इसी वजह से ऐसे जो लोग होते हैं वो Addiction का सहारा लेते हैं, जिसकी वजह से थोड़े देर तक के लिए वो थोड़ा इस चीज़ से स्ट्रेस या फिर टेंशन से बाहर निकलते, क्योंकि स्ट्रेस वो सहन नहीं कर पाते और स्ट्रेस सहन न करने की वजह से ही Addiction में थोड़ी बढ़ोतरी होती है। शुरुआत तो काफ़ी नॉर्मल तरीके से होती है, लेकिन धीरे धीरे जैसे उन्हें पता चलता है कि इससे थोड़ी राहत मिलती है, जब तक आप उसके नशे के प्रभाव में हैं तब तक आपको इससे थोड़ा सा आपको आराम मिलता है, और फिर ये जिसके जो डोसेज होते हैं वो बढ़ते बढ़ते जाते हैं और Addiction इस स्तर पर पहुंचता है कि वो आपके जीवन पर बहुत ही गहरा असर करता है। तो ये चीज़ ध्यान में लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। और अगर इस प्रकार के योग है किसी भी कुंडली में तो उनके लिए Addiction या फिर एडिक्ट होना ये बात बहुत ही ज़्यादा बढ़ती है। आपके इसके संदर्भ में विचार क्या है, आपके अनुभव क्या है, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।